हाई गाईज, आज के वीडियो में मैं भांग के बीच का प्रोटीन पाउडर बनाना दिखा रही हूँ ये बेस्ट वीगन प्रोटीन पाउडर है क्योंकि इसमें 20 अमीनो आसिड्स हैं जिन में से 9 हमारी बॉड़ी बना नहीं पाती मेरे चानल में भांग के बीच और उसे वजन कैसे कम होगा इसका वीडियो मौजूद है अगर नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको इन्हें इंग्लिश में हम सीड्स कहते हैं यह वीडियो इंग्लिश में आप मेरे पहले चानल वजटाइलिकी में देख सकते हैं प्रोटीन पाउडर बनाने के लिए मैंने आधा कप भांग के बीच लिये हैं इन्हें गरम फ्राइंग पैन में ट्राइ रोस्ट कर लें कुछ मिनिट्स में यह बीच क्रैकल करने लगेंगे इस प्रोटीन पाउडर में बहुत सारा डाइटरी फाइबर, क्लोरोफिल, मेनरल्स और अंटी आक्सिजन्स हैं इसमें कोई साचुरेटेट फैट, कोलेस्टरॉल, सोडियम या शुगर नहीं है एक सर्विंग मतलब 30 ग्राम या 4 टेबल स्पून प्रोटीन पाउडर में 120 कैलरीज, 12 ग्राम प्रोटीन, 3 ग्राम फैट और 5 ग्राम फाइबर है इसके कुछ फाइदे शेयर कर रही हूँ, इसको अपने खाने में डालेंगे तो खाने में प्रोटीन और फाइबर की मातरा बढ़ जाएगी इसके ओमेगा 3 फैटी आसिट्स आपके हार्ट के हेल्थ को ठीक रखते हैं ये हड्डियों को कमजोर नहीं होने देते, इसलिए महिलाओं के लिए काफी अच्छे है इस प्रोटीन पाउडर में बहुत सारा सोलीबल और इंसोलीबल फाइबर है जो कब्स दूर करेगा और बॉड़ी की टॉकसिन्स बाहर निकालेगा इसका फाइबर ब्लड ग्लुकोस कंट्रोल करता है जिससे मीठे की भूग कम होती है इस प्रोटीन पाउडर के कुछ और रेसिपीज लेके जल्दी आओंगे इसलिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें अब गैस बंद कर लें और इन्हें ठंडा होने दें फिर इन्हें ग्राइंडर में पीस लें यह कुछ ऐसे दिखेंगे इससे इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है इस प्रोटीन पाउडर को दूसरे प्रोटीन पाउडर के जैसे ही यूज करें सुबह के नाश्ते या जिम जाने से पहले या बाद में अपने स्मूधी या शेक्स में डाल सकते हैं दूद में भी मिला के पी सकते हैं चिंदा ना करें इस पाउडर में कोई नशा नहीं है भांग के बीच खरीदने के लिए आप दिस्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए लिंक यूज कर सकते हैं छिलके वाले बीच आराम से मिल जाते हैं, इसलिए इने खरीदें और घर में ही उनका पाउडर बनाएं इससे पैसे भी बचेंगे और छिलके का फाइबर वेस्ट भी नहीं होगा वीडियो लाइक और शेयर करें और चानल सब्सक्राइब करना ना भूलें जल्दी मिलोंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक भांग के बीच घर लाएं और जल्दी नाश्रल तरीकों से वजन घटाएं बाबाई